किसी ज़माने का किस्सा है, एक छोटे से गांव में एक गवाला रहता था जिसका नाम पारस था और इसकी बीवी का नाम हाइमा था। दोनों मियाँ बीवी एक तबेले के मालिक थे। वो दोनों अपनी भैंसों का बहुत अच्छे तरीके से ख्याल रखते थे और उनको बहुत उम्दा खुराक देते थे। इस वजह से पारस की भैंसें बहुत उम्दा दूध देती थीं। गांव में सभी पारस और हाइमा से दूध लेते थे और दोनों मियाँ बीवी अच्छा खासा कमा लेते थे और इनकी गुजर बसर अच्छी हो जाती थी। लेकिन इतना अच्छा खासा कमाने के बावजूद पारस खुश नहीं था। वो हमेशा एक बड़े घर और महंगी महंगी गाड़ियां खरीदने के बारे में सोचता रहता था।
मैंने अपने गांव के बाहर बहुत आलीशान घर देखा है, हमें वो खरीदना चाहिए और हमें एक बहुत उम्दा और महंगी कार खरीदना चाहिए और खिदमत के लिए बहुत से नौकर चाकर रखेंगे।
ये लालच तुम्हारे लिए अच्छा नहीं है। हमारे पास बहुत कुछ है।
तुम इस छोटे से घर में कैसे खुश रह सकती हो? और इस तबेले में इन भैंसों की बदबू मुझसे बर्दाश्त नहीं होती।
पर हमारा यही तो रोजगार है।
ज्यादा अरसा नहीं रहेगा। बहुत जल्द मैं इस गांव का सबसे दौलतमंद शख्स बनूंगा।
पारस जब भी दूध बेचने जाता, गांव वाले इसके दूध की तारीफ करते।
पारस, तुम्हारा दूध बहुत खालिस और सेहतमंद होता है। तुम जरूर अपनी भैंसों की बहुत अच्छी देखभाल करते होगे और इनको बेहतरीन ग़िज़ा देते होगे। आ हाँ, मैं करता हूँ इनकी बहुत अच्छी देखभाल, पर अब नहीं। मैं एक बार दौलतमंद हो जाऊं तो इन सब को बेच दूंगा। मुझे अपने घर में इनकी बदबू पसंद नहीं। पर वो भैंसे ही तो तुम्हारा रोजगार हैं। तुम्हें इनसे मोहब्बत करनी चाहिए। तुम्हें अपने काम से लगन और मोहब्बत होनी चाहिए। मैं भी अंडे बेचता हूँ और इनमें भी बदबू होती है, मगर मुझे अपने काम से कोई शिकायत नहीं और मुझे अपने काम से मोहब्बत है। तो फिर खैर, अंडे बेचना ही शायद तुम्हारी तकदीर है, पर मेरी तकदीर में और अहम काम बाकी हैं। महंगी चीजें खरीदना, महंगा लिबास और महंगा घर मेरी तकदीर है।
ये लालच तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ेगा। मेरे भाई, ये बात तुम जितनी जल्दी समझ लोगे, तुम्हारे लिए उतना ही बेहतर होगा। ओ चलो, मैंने पहले ही अपना वक्त यहाँ बर्बाद कर दिया। अब मैं जाता हूँ। इन बदबूदार अंडों का कारोबार तुम्हें ही मुबारक हो।
पारस को जल्दी थी दौलतमंद बनने की। वो अक्सर दौलतमंद बनने के बारे में ही सोचता रहता था।
बस इतना ही, ये बहुत कम है। मुझे और ज्यादा दूध बेचना होगा और इसका कोई न कोई तो रास्ता होगा। मेरी तमाम भैंसें तंदुरुस्त और तवाना हैं। मैं इनको और ज्यादा दूध देने पर मजबूर नहीं कर सकता, वरना इनकी सेहत खराब हो जाएगी। और इससे बढ़कर एक मसला ये भी है कि अगर मुझे ज्यादा दूध हासिल हो भी जाए तो ये एक छोटा सा गांव है कि अगर मुझे ज्यादा दूध हासिल हो भी जाए तो मैं इसे बेचूं कैसे? अरे हाँ, मैं पड़ोस के गांव में जाकर अपना दूध बेच सकता हूँ। वो एक बड़ा गांव है, वहाँ बहुत से लोग रहते हैं। हम्म, मगर फिर मुझे और भैंसें खरीदनी पड़ेंगी, जिसके लिए मेरे पास इस वक्त रकम नहीं है। नहीं, मुझे कुछ करना होगा। मुझे तो दौलतमंद बनना है। मुझे बड़ा घर लेना है, बड़ी गाड़ी लेनी है। मुझे कुछ तो करना होगा। मुझे दूध की मिकदार बढ़ानी होगी।
जब वो अपने घर की तरफ रवाना हुआ तो उसने दरिया पर पहुंच के सोचा, क्यों ना मैं दूध में पानी मिला दूं। इस तरह मुझे नई भैंस भी नहीं खरीदनी पड़ेगी और दूध की मिकदार भी बढ़ जाएगी और मैं पड़ोस के गांव में भी दूध बेच सकूंगा।
ओ, ये बेहतरीन तरकीब मेरे जहन में आई है। इस तरह किसी को पता भी नहीं चलेगा कि मैंने दूध में पानी मिलाया है और मैं ज्यादा मुनाफा भी कमा लूंगा।
और उसने अगले दिन जब दूध बेचने के लिए निकला तो तमाम बोतलों में आधा दूध भरा और आधी बोतल खाली रहने दी। फिर वो दरिया पर गया और उसने बोतलों में पानी मिला दिया। फिर वो गांव में गया और उसने सबको वो दूध बेच दिया। पानी मिलाने की वजह से आज उसके पास बहुत सा दूध बच गया, जिसे फिर इसने पड़ोस के गांव में बेच दिया। उस रात पारस बहुत खुश था।
अगर मैं यही करता रहा तो मैं बहुत जल्द दौलतमंद बन जाऊंगा।
फिर इसी तरह दिन गुजरते गए और पारस एक दौलतमंद शख्स बन गया। उसने अपने लिए एक आलीशान घर और एक गाड़ी खरीदी और अब वो उम्दा लिबास पहनने लगा।
अब उसका कारोबार बढ़ने लगा। उसे मिलावट की इतनी आदत पड़ी कि उसने दूध की मांग बढ़ने के बावजूद नई भैंस लेने के लिए सोचा तक नहीं, बल्कि उसने पानी की मिकदार को और बढ़ा दिया, जिसकी वजह से उसके दूध का मयार और गिरता गया और लोग उससे उसके दूध के बारे में शिकायत करने लगे। गाँव वाले उसके घर के बाहर जमा हो गए और उससे शिकायत करने लगे।
पारस, हमें तुमसे तुम्हारे दूध के बारे में शिकायत है। अब तुम्हारा दूध बिल्कुल पानी की तरह होता है और अब इसका जायका भी वो नहीं रहा और तुम्हारे दूध को पीकर हमारे बच्चे भी बीमार हो रहे हैं। क्या कुछ भी नहीं बदला है दूध में? और तुम लोगों की ये जुर्रत कैसे हुई ये कहने की कि मैं दूध में पानी मिलाता हूँ? तुम लोगों को मयारी चीज की कदर ही नहीं है। जाओ कहीं और से खरीद लो दूध। अगर तुम लोगों को मेरा दूध पसंद नहीं तो मेरे पास कई और ग्राहक हैं जिनको मैं अपना दूध बेच सकता हूँ और इनको मेरा ये दूध पसंद भी है।
पारस तेजी से ये कहकर घर के अंदर गया और धड़ाम से दरवाज़ा बंद कर दिया। गाँव वाले पारस का ये रवैया उनके साथ देखकर हैरान रह गए।
मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है, हमें इसके ऊपर नजर रखनी होगी।
सच कहा, हमें इसके ऊपर नजर रखनी होगी और सच का पता लगाना होगा कि ये किस तरह हम लोगों को धोखा दे रहा है।
गाँव वालों ने मिलकर सच का पता लगाने का मंसूबा बनाया और अगली सुबह जब पारस दूध बेचने के लिए घर से निकला तो गाँव वालों ने उसका पीछा किया और उन्होंने देखा कि पारस दरिया किनारे बैठकर दूध में पानी मिला रहा है।
तो असल माजरा ये है, वो इसलिए दिन ब दिन दौलतमंद होता जा रहा है। इसकी भैंसों की तादाद उतनी की उतनी ही है, मगर फिर भी ये दूसरे गांव वालों को भी इतनी ज्यादा मिकदार में दूध बेच रहा है।
गांव वाले पूरा माजरा समझ गए और उन्होंने इस लालची गवाले को सबक सिखाने का मंसूबा बनाया। अगले दिन उसकी बीवी हाइमा बाजार से दाल लेकर आई। पारस उस दिन जब काम से वापस आया तो वो लोग खाना खाने बैठे।
हम्म, क्या तुमने आज क्या पत्थर पकाए हैं?
नहीं, ये दाल है, आज ही तो मैं बाजार से लाई हूँ।
दुकानदार ने तुम्हें दाल के साथ छोटे छोटे पत्थर मिलाकर बेच दी है। कल मैं जाकर दुकानदार से बात करूंगा।
उस रात दोनों मियाँ बीवी भूखे पेट सोए। अगले दिन दोनों दुकानदार के पास गए। तुमने हमें क्या बेचा? हमने तुम्हें दाल के पैसे दिए थे, पत्थरों के पैसे तो नहीं दिए थे।
जाओ, कहीं और से जाकर खरीदो। अगर तुम्हें मेरी दुकान का सामान पसंद नहीं तो मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं।
पारस गुस्से में घर वापस आया। कुछ देर बाद वो बाहर गया और एक दर्जन अंडे लेकर आया। जब उसने अंडे तोड़े तो उनमें से दस अंडे पत्थर के निकले। वो गुस्से में आग बगोला होकर दुकानदार के पास गया।
मैंने अंडों के पैसे दिए थे, पत्थरों के तो नहीं। हमने भी तुम्हें दूध के पैसे दिए थे, पानी के नहीं। जाओ कहीं और से जाकर खरीदो, अगर तुम्हें ये पसंद नहीं, मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं।
ये सुनकर पारस गुस्से से घर चला गया। अब उसके साथ ये होने लगा, वो जब भी कुछ सामान बाजार से खरीद कर लाता, उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ ज़रूर होती। वो लाता कुछ और सामान से निकलता कुछ। मैं इस चीज़ से तंग आ गई हूँ। आखिर इसकी वजह क्या है? कोई हमें सही सामान क्यों नहीं देता?
वो हमें दौलतमंद होता देखकर हमसे हसद कर रहे हैं और हमें लूटने के चक्कर में हैं।
पारस अपने लालची रवैये की वजह से ऐसा अंधा हुआ था कि उसको ये समझ नहीं आई कि इसने भी तो उन सब के साथ यही किया था। और जब वो इसके पास शिकायत लेकर आए थे तो उसने ये कहकर उन्हें धुतकार दिया था कि अगर उनको उसका दूध पसंद नहीं तो कहीं और से जाकर ले लें, इससे उनकी कोई ज़रूरत नहीं। कुछ दिनों बाद पड़ोस के गांव वालों ने भी उससे दूध खरीदना बंद कर दिया। जब उसके पास खर्चे के लिए कोई रकम ना बची तो उसने अपने इस्तेमाल की वो चीज़ें बेचना शुरू करी जो उसने मिलावट शुदा दूध बेचकर उस रकम से ख़रीदी थी। अब पारस एक गरीब गवाला बन गया था। उसके पास चंद ही भैंसें बची थीं और एक छोटा सा घर बचा था। अब तुम्हें अकल आई कि तुमने क्या किया? तुम्हारी लालच की वजह से हम गरीब हुए हैं। अगर तुम लालच ना करते और ईमानदारी से खालिस दूध बेचते तो आज हम इस हाल में ना होते।
हाँ, मैं तुम्हारी बात से इत्तेफाक करता हूँ। तुम सही कहती हो, मुझे तुम्हारी बात माननी चाहिए थी। दौलत ने मुझे लालची बना दिया था। अब मैंने अपनी दौलत ही नहीं खोई, बल्कि मैंने लोगों का एतमाद और अपनी इज्जत भी खो दी है। हाय अफसोस, काश मैं लालच ना करता।
Please subscribe to ZinkChiku.